Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए एचडीएफसी के HDFC BANK के SHARES बेच दिए गए, वो भी बहत्तर करोड़ के। अरे वाह, क्या रेट पे बेचे हैं। आज तो HDFC BANK का शेयर ऊपर गया था, क्या ऊपर जाते ही बेच दिए? अब आप सोचोगे यार, जैसे जैसे मार्केट तेज होती जा रही है, बड़े बड़े लोग SHARES बेचते जा रहे हैं, ये इंटरप्रिटेशन सबके दिमाग में जाएगा और जाना भी चाहिए, क्योंकि यही दिख रहा है सबको। जरा देखें, बड़ा ये शेयर ट्रेड हुआ है, जरा सीधे लेके चलता हूँ आपको। ये आज की डेट है, Aegon Custody ने HDFC BANK के बहत्तर करोड़ का माल बेचा है। अब आप कहोगे बहत्तर करोड़ का माल बेचता है, टोटल SHARES अगर मैं देखूं यहाँ पे तो सात लाख, ऑलमोस्ट आठ लाख मान के चलिए राउंड ऑफ करके इतने SHARES बेचे हैं। Aegon Custody वीवी ने ये SHARES बेचे हैं। और, और यहाँ पे दी SHARES ये खरीदे कितने हैं, किसने हैं, टीकेपी Investment, इसने ये SHARES खरीदे हैं। चलिए बहुत बढ़िया बात भाई। आप देखिए बहत्तर करोड़ का ये माल बेचा गया, प्राइस क्या रखा गया, these shares were sold on an average price of 910 पे खरीदा बेचा गया है। देखिए दो नौ सौ दस, नौ सौ दस रुपए के शेयर प्राइस पे बेचा गया है और स्टॉक आज ने आपने देखा कि नौ सौ छियालीस तक गया था, नाइन फोर्टी सिक्स तक गया था। मतलब यहाँ पे भाई बड़ी सेल ये हुई है। जरा देखते हैं यहाँ पे HDFC BANK के शेयर की डिटेल में, और उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, देखिए इस तरीके से स्टॉप लॉस, एंट्री, एग्जिट आप भी अपने खुद के प्लान करना चाहते हो तो आप भी ज्वाइन कर सकते हो technical analysis की सीरीज। वहाँ पे ये सारी चीज़ें आपको प्रैक्टिस करवाई जाती है, कोई टिप नहीं दी जाती, सारी प्रैक्टिस करवाई जाती है और उसके बेसिस पर आप एंट्री एग्जिट लेते हो। अब सीधे लेके चलता हूँ आपको HDFC BANK की तरफ। देखिए पांच लाख करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, तीसरा टॉप का थर्ड स्टॉक माना जाता है। देखिए रिलायंस, टीसीएस, फिर आता है HDFC BANK. आज की डेट में बड़ी तेजी देखने को मिली, लेकिन ये गिरावट, बड़ी गिरावट जो पिछले कुछ टाइम में चल रही थी वो, और ये शेयर बेचने का हालात यहाँ पे और थोड़ा सा पैनिक की सिचुएशन ला सकता है मार्केट में। लेकिन फिलहाल अगर आप देखो, मैं कहूँगा कि HDFC BANK एक ऐसा शेयर है, हर कोई चाहेगा इसमें इन्वेस्ट करना, लेकिन कंडीशन कुछ ऐसी है बैंकिंग एंड फाइनेंशियल के लिए, कुछ खतरनाक वाली कंडीशन चल रही है। हर तरफ से इस तरीके से इशारे मिल रहे हैं, सिग्नल्स मिल रहे हैं कि मार्केट अभी आने वाले एक दो साल तक बहुत ही स्लो मूवमेंट पे चलेगी। अगर मैं यहाँ पे देखूँ एचडीएफसी का मेन प्रमोटर कौन है, देखिए HDFC BANK का, एचडीएफसी का नहीं, HDFC BANK का, एचडीएफसी ही HDFC BANK का मेजर प्रमोटर जिसकी उन्नीस परसेंट की होल्डिंग है। HDFC Investment Limited दूसरा प्रमोटर जिसकी six point three seven percent की होल्डिंग है। और उसके अलावा बड़े बड़े mutual fund houses, LIC, ये सब इसमें इन्वेस्टेड है। देखिए यूरो स्पेसिफिक ग्रोथ फंड, ये हर कोई इसमें ICICI Prudential blue chip fund, बहुत सारे फंड हाउसेस ने इसमें इन्वेस्ट किया हुआ है। अब बात आती है कि HDFC BANK अभी करंट क्या हालात चल रहे हैं HDFC BANK के। आज की डेट की अगर मैं बात करूं HDFC BANK में क्या कुछ हुआ, तो जरा देखिए, फिर बात करते हैं HDFC BANK की बाकी की डिटेल में। देखिए एट सिक्सटी थ्री के प्राइस यहाँ पे जो आप HDFC BANK का देख रहे हो, नाइन फोर्टी थ्री का, एट सिक्स नाइन फोर्टी थ्री का ये प्राइस है। तैंतीस रुपये का जंप देखने को मिला आज की डेट में। और जो आप देखिए चालीस परसेंट की डिलीवरी देखने को मिली है। तीन करोड़ SHARES ट्रेड हुए जिसमें एक करोड़ से ज़्यादा SHARES की डिलीवरी है। और अगर मैं अभी के टाइम फ्रेम पे HDFC BANK को यहाँ पे देखूँ तो देखिए बिल्कुल आज ये उछला जरूर था सुबह सुबह, फिर गिरावट आई, उसके बाद ये फ्लैट इसी रेंज में ट्रेड हुआ। एक टाइम पे ये नौ सौ साठ तक गया था, फिर उसी रेंज में ट्रेड हुई है। गैप अप ओपनिंग आज इससे पहले भी दो दिन लगातार गैप अप ओपनिंग में कहूँगा। और अभी शेयर देखिए बिल्कुल अपने जो पीक लेवल इसका था नौ सौ नब्बे के आसपास का, ऑलमोस्ट इस लेवल के, इस लेवल के आसपास ही जो है होवर कर रहा है। ऑल्दो अच्छी बात यह कि 200 आवर्स के सिंपल मूविंग एवरेज को पार कर चुका है, जो कि एक पॉजिटिव बात है। देखते हैं किस तरीके से आगे आने वाले टाइम पे रिएक्शन होती है। आज पहले घंटे में ही जो यहाँ पे ट्रेड हुई उसमें आप देख सकते हो सेलिंग का प्रेशर। और अगर मैं वीकली चार्ट पे देखूँ तो वीकली चार्ट पे शेयर देखिए काफ़ी तेज़ी दिखा रहा है, लेकिन ये तेज़ी दिखाने के बाद काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि जो थर्टीन्थ मार्च वाले वीक का जो पीक था उसके आसपास जाने की कोशिश हो रही है। और देखते हैं कि किस तरीके से आने वाले टाइम पे रिएक्शन रहता है इसका। फिलहाल अगर आप देखो तो जिस तरीके से यहाँ बॉटम पॉइंट सात सौ चालीस से ये तेज़ी नौ सौ चालीस तक पहुंच चुकी है, दो सौ रुपये का जंप ये देखने को मिला। अब मुझे लगता है कि एक, एक गिरावट, एक करेक्शन का टाइम आ सकता है इसमें आने वाले टाइम पे। चलिए हमने HDFC BANK की बात करी यहाँ पे शेयर की, और ज़बरदस्त शेयर है, बड़ा शेयर है, लेकिन बड़ी यहाँ पे जो है ट्रांजैक्शन आज सामने निकल के आई है बल्क डील के थ्रू। और वाइंड अप करता हूँ वीडियो को, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं करते तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। Thank you, thank you for watching the video.